हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपके अपने किचन Pratyansh Kitchen में। तो आज हम फिर से हाजिर हैं एक नई रेसिपी के साथ। तो आज हम गर्मियों के लिए स्पेशल रेसिपीज़ लेके आए हैं, जिसका नाम है कस्टर्ड मिल्क शेक, जिसे पीते ही आपको मिलेगी एकदम तरोताज़ा वाली ताज़गी। और आप इसे एक बार बनाएंगे तो हर बार चाहेंगे कि ऐसे ही गर्मियों के मौसम में ये कस्टर्ड मिल्क सेक बनाएं और पिए जाएं पिए जाएं। ये बहुत ही ज़्यादा स्वादिष्ट लगती है और आप सबको ये बहुत पसंद आएगी। तो यहाँ पर मैंने कढ़ाई ले लिया है, कढ़ाई में डाला है एक लीटर दूध। दूध यहाँ पे आप गाय भैंस किसी भी चीज़ का ले सकते हैं, मतलब गाय भैंस का लीजिएगा। और इसे हम उबाल लेते हैं। जब ऐसी उबाल आ जाए तो जो दूध है ना उसे थोड़ा सा हमें गाढ़ा करना है, बहुत ज़्यादा गाढ़ा नहीं करना है क्योंकि हम मिल्क शेक बना रहे हैं कस्टर्ड वाला, तो बहुत ज़्यादा गाढ़ा नहीं करना, बस एक तिहाई दूध कम हो जाए तब हम इसमें ऐड करेंगे कस्टर्ड पाउडर। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं दूध की जो क्वांटिटी है थोड़ी कम हो चुकी है, बस आपको इससे ज़्यादा गाढ़ा नहीं करना है। बस यहाँ पे क्या करना है कि हम डालेंगे कस्टर्ड पाउडर, जो कि मार्केट में आपको इजीली मिल जाते हैं। तो यहाँ पे मैंने वनीला फ्लेवर लिया है, देख सकते हैं। तो इसे हम डालेंगे। यहाँ पे मैंने दो बड़े चम्मच कस्टर्ड पाउडर लिया है, देख सकते हैं। ये एक चम्मच और ये दूसरा चम्मच हमने लिया है। इसमें थोड़ा सा पानी ऐड करेंगे या फिर ठंडा दूध हो ना उसे आप ले, गर्म दूध का यूज़ ना करें, नहीं तो गुठलियाँ पड़ जाएंगी। तो यहाँ पे मैंने पानी ही डाला है। इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे और एक घोल बना के रेडी कर लेंगे। तो देखिए यहाँ पे जो कस्टर्ड है बिल्कुल अच्छे से मैंने इसको मिक्स कर लिया है। और इसे अब क्या करेंगे कि हम इस दूध में ऐड कर देंगे। इससे क्या होता है ना डालने से कि एक तो हमारा जो दूध है वो फ्लेवरफुल हो जाता है, उसके बाद से जो दूध की थिकनेस है ना वो थोड़ा बढ़ जाता है, यानी कि गाढ़ा हो जाता है। और ये देख सकते हैं इसको आपको लगातार डाल के ना, कस्टर्ड को डाल के लगातार आपको चलाते रहना है, नहीं तो ये तले में जाके बैठ जाते हैं और चिपक जाएंगे मतलब। तो इससे आप लगातार चलाते रहें। डालने के बाद ये देखिए, देखेंगे थोड़ी देर में ना ये सिल्की स्मूथ सा एकदम दूध बन के तैयार हो जाएगा। और यहाँ पे मैंने मिश्री लिया है, आप इसकी जगह चीनी भी यूज़ कर सकते हैं। और मैंने यहाँ पे थोड़ी सी वो करी है गलती, मैंने इसको फोड़ के नहीं डाला है, मैंने इकट्ठे ऐसे ही डाल दिया है। तो आप इसे क्या करें ना, अगर आप मिश्री ले रहे हो तो उसे फोड़ के ही डालें क्योंकि उससे जल्दी से मेल्ट हो जाएगा, इसे थोड़ा सा टाइम लग जाता है। तो यहाँ पे डाल के अब तो हमें थोड़ा सा टाइम लगेगा, तो इसे चीनी जो मिश्री है वो घुलने तक पकाएंगे। यहाँ पे आप देख सकते हैं जो मिश्री है अच्छे से घुल चुकी है, ये देखिए। और बिल्कुल इतनी ही कंसिस्टेंसी आपको रखनी है, इससे ज़्यादा आपको गाढ़ा नहीं करना है, नहीं तो वो कस्टर्ड जो डेजर्ट आता है ना वैसा बन जाएगा मतलब। तो आपको ज़्यादा गाढ़ा नहीं करना है। बस यहाँ पे क्या करेंगे कि गैस की फ्लेम को ऑफ़ कर देंगे और इसे हम ठंडा होने देंगे। आप चाहें तो इसे फ्रीज़ में रख दें। और मैंने रूम टेम्परेचर पर ठंडा कर लिया था, उसके फ्रीज़ में रख दिया था।
और एक घंटे के लिए। और यहाँ पर मैंने फ्रूट्स लिए हैं जिसमें मैंने थोड़े से अनार के दाने लिए हैं, हरे वाले अंगूर लिए हैं, थोड़े से केले लिए हैं, बादाम और काजू लिए हैं। यहाँ पे आप जो काला वाला अंगूर आता है वो ले सकते हैं, आम का सीज़न है तो वो भी ले सकते हैं। फ़िलहाल मेरे यहाँ ना काला अंगूर मिला और ना ही आम मिला, तो मैंने इतने ही फ्रूट्स यूज़ किया। और ये जो दूध है ना, जो कस्टर्ड मिल्क हमारा है, वो बिल्कुल मैंने एक घंटे के लिए फ्रिज में रख दिया था, एकदम चिल्ड हो गया, एकदम ठंडा हो गया, पीने पे बहुत ही स्वादिष्ट लगा था। डाल के सारे फ्रूट्स को अच्छे से मैंने मिक्स कर दिया है। अब इसे ठंडा ठंडा एकदम सर्व करेंगे फ्रेंड्स, ये बहुत ही ज़्यादा स्वादिष्ट बनता है। तो आप ना इस रेसिपी को ज़रूर से ट्राई करिएगा, बहुत पसंद आएगी आप सबको। तो यहाँ पे हम इसे अब सर्व कर लेते हैं। तो मैंने यहाँ पे ले लिया है दो ग्लास, ये देख सकते हैं। और इसमें हम थोड़े से कटे हुए अंगूर डाल देंगे, थोड़े से अनार के दाने डाल देंगे, थोड़े से बादाम भी डाल देंगे। ये बिल्कुल ऑप्शनल है करना, आप चाहें तो करें वरना स्किप कर सकते हैं, क्योंकि सारी चीज़ तो हमने जो कस्टर्ड मिल्क है उसमें ऐड ही करा है। तो ये देखने में थोड़ा नीचे से भी काफ़ी अच्छा लगता है, इसलिए मैंने डाल दिया है। अब इसमें थोड़ा थोड़ा करके हम कस्टर्ड मिल्क को डाल देंगे और ये देखिए ऊपर तक थोड़ा भर देंगे। उसके बाद से ऊपर से भी हम थोड़ी गार्निशिंग कर देंगे ताकि देखने में भी काफ़ी अच्छा लगे। और देखिए दोनों मैंने ऊपर तक भर दिया, थोड़े से मैंने अनार के दाने ऊपर से डाल दिए हैं और थोड़े से अंगूर भी के पीसेस भी डाल देंगे इसमें, थोड़े से बादाम डाल देंगे, थोड़े से काजू, थोड़े से पिस्ता भी डाल देंगे ताकि देखने में भी अच्छा लगे। ये बिल्कुल करना ऑप्शनल है फ्रेंड्स, आप चाहें तो करें वरना ऐसे भी ये बहुत ही ज़्यादा स्वादिष्ट लगता है। तो यहाँ पे थोड़े से मैंने बादाम भी डाल दिए हैं, देख सकते हैं। और जो ये हमारा कस्टर्ड मिल्क सेक है वो बन के रेडी हो चुका है, ये देख सकते हैं। थोड़े से पिस्ता भी हमने डाल दिए हैं और ये देखिए ये पीने के लिए बिल्कुल रेडी हो चुका है। तो फ्रेंड्स इस गर्मी आप ज़रूर से ट्राई करें, पसंद आए तो लाइक करें, शेयर करें, चैनल पर नए तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, मुझे सपोर्ट करें। Thank you.